Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए जानेंगे व्हाट डज दिस पर्सन, ये पर्सन कोई भी हो सकता है, ठीक है। What does this person feel about you, ये पर्सन आपके लिए कैसा फील करते हैं। ये पर्सन कोई भी हो सकता है जिसके लिए भी आप ज़्यादा सोचते हैं या ज़्यादा आपके माइंड में कोई पर्सन चल रहा होता है, ठीक है। तो कोई भी हो सकता है, देखो आपके पेरेंट्स भी हो सकते हैं, आपके रिलेटिव्स हो सकते हैं, आपके सिबलिंग्स हो सकते हैं, आपके लव्ड वन हो सकते हैं, आपका क्रश हो सकता है, आपके हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं। डिपेंड करता है आप किसके बारे में जानना चाहते हो। तो एनी वन मैंने यहाँ पर लिख दिया है। तो what does this person feel about you right now, ये हम यहाँ पर जानेंगे और बिना देर करे रीडिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। तो रीडिंग को शुरू करने से पहले लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये रीडिंग टाइमलेस भी है। और अगर आपको अपने बारे में डिटेल में जानना है तो उसका भी ऑप्शन है गाइज। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा Instagram आईडी का लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप अपनी personal reading बुक करवा सकते हैं। प्राइजेज और डिटेल्स सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो अच्छे से पढ़कर आप मुझे डीएम करना, क्योंकि, अ, मेरे, अ, चैनल के नाम और, अ, डिस्प्ले पिक्चर से बहुत सारे फेक अकाउंट्स बने हुए हैं Instagram पे। तो मेक श्योर कि जो मैंने लिंक प्रोवाइड करा है आप वहीं पर जाकर ही, अ, उसी पर क्लिक कर कर, अ, मुझ तक पहुँचें, तो आप फ्रॉड से बच जाएंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं and let's see what does this person feel about you right now. Star, Queen of Swords, Three of Swords, Hanged Man and the Wheel of Fortune. Okay, the Wheel of Fortune, triple two angel number मुझे दिखा अभी। Two of Swords, okay, Ace of Swords. यहाँ पे ना एसेस के कार्ड सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, like not aces, like swords. Family से सबसे ज़्यादा कार्ड्स हैं, फोर कार्ड्स अब तक आ चुके हैं। ओह वेट अ सेकेंड, या three of cups, Page of Pentacles, and again we have Eight of Swords card, like sword family. यहाँ से किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है। हम्म, कार्ड्स आ गए ऑलमोस्ट। तो ये कार्ड्स क्या हमें बता रहे हैं, क्या फील कर रहा है ये या कर रही है ये पर्सन, लेट्स सी। पहला कार्ड हमारे पास स्टार का कार्ड है, लाइक मैनिफेस्टेशन कॉन्टिन्यूसली हो रहा है, आप दोनों कनेक्टेड तो हो। देखो जिसके लिए भी पूछ रहे हो, यस आपका कनेक्शन है, बना हुआ है, लेकिन ये कनेक्शन बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए उसको लेके कंफ्यूजन है, जिसके लिए भी आप पूछ रहे हैं। इवन दो ये पर्सन आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाह-, चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि ये क्या सोचते हैं, ठीक है, कितना आगे तक देख रहे हैं इस कनेक्शन को आपके साथ, लेकिन कहीं ना कहीं जैसे कि थ्री ऑफ कप्स और थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, आप दोनों बहुत ज़्यादा हर्ट हो एक दूसरे से इस टाइम, और, अ, या हो सकता है कि कुछ कार्मिक अकाउंट्स यहाँ पर अभी बने हुए हैं, दैट इज़ वाई, अम, यहाँ पर डिले आया हुआ है। जैसे कि हैंगमैन का भी कार्ड है ना इधर, तो यहाँ पर डिले दिख रहा है। और सिचुएशन अगर आप देखो, अ, यहाँ पर ये जो कार्ड है, सिचुएशन आपके हाथ में फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट नहीं है। पहली बात तो इस रिलेशनशिप को कह लो या कुछ भी जिसके भी लिए आप पूछ रहे हो, ठीक है, फ़िलहाल के लिए आपको रख दिया है इस पर्सन ने होल्ड पर। और, अ, the wheel of fortune card बता रहा है और द स्टार, ये बहुत पावरफुल कार्ड आए हैं। मैं आपको बताऊंगी इतने यहाँ पर जो सॉर्ड्स के कार्ड्स हैं इसका क्या मीनिंग है, ठीक है। लेकिन ये जो दो पावरफुल कार्ड आए हैं, star and the wheel of fortune card, और फिर यहाँ से एक और पॉजिटिव कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स कार्ड। ये तीनों कार्ड तो बता रहे हैं कि जिसके लिए भी पूछ रहे हो, हम्म, कनेक्शन आपका उनके साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, डेस्टाइंड कनेक्शन है और ये पर्सन आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं। अच्छा टाइम देखो, थोड़ा सा अभी यहाँ पर डिले चलेगा because we have hangman card and, uh, ace of, sorry, wheel of fortune के नीचे ना ये कार्ड आया है एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, यानी कि अभी आप स्टक हो इस पर्सन के साथ, लेकिन स्टिल आप दोनों ही मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो, ठीक है, ये बिल्कुल क्लियर है। अब जब यहाँ पर सॉर्ड्स के कार्ड्स आए हैं तो मैं ये आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो सिचुएशन आई है, लाइक ये जो डिले वाली सिचुएशन है, या ये पर्सन अभी खुलकर एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, आपको कुछ बता नहीं पा रहे हैं, तो ये जो सिचुएशन है this is the temporary situation, ठीक है। बहुत जल्दी ये, क्योंकि सॉर्ट सबसे कम टाइम लेता है, तो आपकी जो प्रॉब्लम है विद इन एट टू टेन डेज में रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है। ये इंसान जो डिले है ये सिर्फ दस से बारह दिन का है, not more than twelve days, ठीक है। तो इसलिए पैनिक नहीं होना है। जिस तरीके से मैनिफेस्ट कर रहे हो, जिस तरीके से डेस्टिनी में जो लिखा है उसे अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, आप वो चीज़ें करते रहो, ओके। आपको बहुत ज़्यादा एंजल नंबर्स दिख रहे होंगे, like triple five, triple four, triple two, इसका मतलब यही है कि Situation थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो चुकी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सॉल्व नहीं हो सकती है, ये हो जाएगी। Time will heal this situation. So आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ना ही इस पर्सन के बारे में सोचने की ज़रूरत है, बिकॉज ये इंसान अभी डिले पे छोड़ दिया इसने Situation को, लाइक डिले, डिले ले आए हैं और सरेंडर भी कर दिया है। लाइक इनको अभी कोई एक्शन नहीं लेना। इवन ये चाहते हैं कांटेक्ट करना, बट ये कंफ्यूज्ड है। इसकी कंफ्यूजन ऐसे ही दूर नहीं हो जाएगी, इसकी कंफ्यूजन टाइम के साथ दूर होएगी और टाइम बहुत ज़्यादा लगने वाला नहीं है इस Situation में, ठीक है। बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएगी ये Situation, ऐसा मैं यहाँ पर देख रही हूँ। Wedding, this situation involves wedding, marriage, let, uh, getting to know each other, give your relationship a chance. तो आप देखना 10-12 दिन के बाद ये खुद ही इस कनेक्शन को चांस देंगे। और सेपरेशन चल रहा है अभी, लेकिन ये ख़त्म हो जाएगा, because, uh, give, uh, give your relationship a chance, work on your partnership. This person will ready to work on this partnership, okay. और ये Situation तो मैरिज लेकर आ रही है। इट मीन्स अगर सच में डेस्टिनी में है ये कनेक्शन, ये पर्सन, देन सच में आपकी शादी हो जाएगी, ओके। और आप दोनों एक दूसरे को पहले बहुत अच्छे से जानोगे, देन ये मैरिज तक वहाँ बात पहुँचेगी और आपका रिकन्सिलिएशन भी होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो यस, ये, ये चीज़ें हो रही है उनके साथ जो अच्छे से मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत पॉजिटिव हैं और ज़्यादा घबराते नहीं हैं, ओके। लेकिन अगर आप कंफ्यूज हैं तो आप, अ, personal reading बुक करा सकते हैं ज़्यादा क्लियरिटी के लिए। सेरेंडिपिटी की वाइब यहाँ पर है और ये कुछ टाइम तक के लिए चलेगी, ठीक है। लाइक जितना टाइम आगे जाएगा उतना ज़्यादा आपको चीज़ें रिवील होंगी, आपको समझ में आएगा दोनों को। और, अ, या इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन है आपसे, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन। ये अट्रैक्ट होते हैं, दैट इज़ वाई ये आपको भूल नहीं पाते हैं। बट ये अपने वर्क में, अपनी करियर में बहुत ज़्यादा बिजी हैं, इस वजह से हो सकता है कि इस वजह से भी, ये भी एक फैक्टर हो सकता है कि इंसान आपको टाइम नहीं दे पाते, बिकॉज इसको अपने लिए और अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए। आप देख रहे हो ना किस तरीके से beautiful garden, garden means like अपनी लाइफ को सिक्योर करना चाहते हैं, अपनी लाइफ में स्टेबल होना चाहते हैं, ताकि विदाउट एनी टेंशन, बिना टेंशन के ना, टेंशन के बिना ही अपनी ज़िंदगी फ्यूचर में जिए और इसके पास वो हर एक चीज़ हो जो इसको चाहिए, ताकि ये अपने आप को भी संभाले और अपनी फैमिली को भी। तो इस तरह की कुछ सोच है आपके पार्टनर की और ये आपसे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट फील करते हैं, अट्रैक्शन है यहाँ पर। दैट इज़ वाई आपको भूल नहीं पाते हैं, बार बार आपके पास आते हैं। और ये वेडिंग तक जाने वाली है बात, ठीक है, जिनके भी साथ ये चीज़ रेजोनेट हो रही है, यस, ये, अ, आपकी जो Situation है अभी करंट Situation, ये वेडिंग तक जाएगी, मैरिज तक बात जाएगी।
ओके, तो तब तक के लिए यूनिवर्स पर ट्रस्ट कीजिए। यूनिवर्स आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, ट्रस्ट कीजिए। एंड अबंडेंस ही मिलना है आगे आपने ना, अबंडेंस ही मिलना है। तो जितना ट्रस्ट कर सकते हो ट्रस्ट करो, खुश रहने की कोशिश करो, अच्छे से मैनिफेस्ट करो। टेम्प्रेरी सिचुएशन से घबराना नहीं है। More than 10 to 12 days. Do what is desire of you, perform your duty, अपनी ड्यूटी परफॉर्म कीजिए, अपने कर्मा क्रिएट, सॉरी, अपने कर्मा क्रिएट कीजिए, खुश रहने की कोशिश कीजिए और, um, या प्रेयर करते रहिए, ठीक है, ये आप कर सकते हैं। So guys, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही। Bye, take care.